माई मेर चैनल में आपका स्वागत है आज की इस वीडियो हम सीखेंगे पर्मुटेशन विद रिपिटिशन अलाउड तो इससे पहले भी मैंने कुछ वीडियो बनाया है जिसे पर्मुटेशन पर हमने कई सारे क्वेशन कई तरह हैं कि पर्मुटेशन पर डिसक्रिशन किया ह तो यदि आप उस सीखना चाहते हैं तो प्लेलिस का लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी आप उसको सीख लिजेगा चैनल पर अगर अब नहीं है तो सब्सक्राइब कर लिजे बेल अकन को प्रेस कर लिजे और आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें करें जिसे दूसरों की हाल पो सके तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब देखिए सब्सक्राइब के बस एंड डिफरेंट थिंग्स हैं और टेकिंग आर टाइम एंड रिपीटिशन अलाउड है तो यह फॉर्मला है लेकिन जिस तरह से मैं बताऊंग आपको फॉर्मला भी याद करना पड़ेगा बहुत इसलिया पड़ लेंगे देखिए इसमें कहा जा रहा है हाव में नंबर सफ त्री डिजिट्स कान भी फॉर्म विद डिजिट्ट टो फॉर्सिक्स एंड वें अडिजिट में भी रिपीटिट एनी नंबर फ्रम तो डिजिट्ट हो सकती है तो हमारे इसमें कहा जाए तो हम यहां पर भी क्या जाएगा पूर अगें फॉर्स विल भी हार्ट इसम पहले करते थे क्यों कि रिपपिटिशन अलाउड हो बिक्ता हो कि नहीं लिखा था ता दैन उसके 4-4, 3 places, 4 digits, repetition allowed, so means 4 into 4 into 4, so we have 64 choices, 64 numbers can be formed, okay, in next question, in how many ways 3 prices can be distributed, याद रखिएगा ध्यान देना है कि क्या distribute हो रहा है, 3 prices can be distributed among 4 boys when a boy can get any number of price, ठीक है, तो क्या देने हमें, क्या पूचा है, 3 prices, तो मनदद 3 blank spaces होंगे, तो अब 3 prices हैं, तो पहला price कितने बच्चों को जा सकता है, 4 boys है, so one price can be given any one of these 4 boys, so here we have 4 choices, then another price can be distributed to any of the 4 boys, so boys, so you have 4 choices here, and similarly here 4 choices, so you have again here 4 cube choices, means 64 is the answer, okay, तो 3 prices distribute करने हैं, तो हमने 3 places बनाएं, हर price के पास 4 choices थी, कि वो किसी भी लड़के को दिया जा सकता था, तो यहां 4 choices थी, again 4 choices, again 4 choices, because हम इसने कहा है कि, हम कितनी तभी तरीके से दे सकते हैं, any number of price, okay, अब next देखते हैं, 3 cards are chosen, one after the other, from a 52 card deck, find the number of ways this can be done, with replacement, without replacement, with replacement मतलब आपने एक कार्ड लिया, और आपने वापस उसको उसको डेक में डाल दिया, ठीक है, तो यानि कि, वो repetition allowed है, replacement का मतलब repetition allowed, without replacement मतलब repetition not allowed, तो पहले with replacement की बात कर रहे हैं, और हमें 3 card चूज करने, we have 3 choices, 3 card चूज करने, so suppose you have total 52 card, and suppose you are choosing 1st card, so you have 52 choices, and अब भी हम एक बात की बात करने, replacement की, so you have 52 choices, next, अगर आपने वापने वापस उसको उसको डाल दिया, so again you have a deck of 52 card, so again you have 52 choices, and again third time you also have 52 choices, so answer will be 52 cube, okay, you can find out this value, and, but in the next part when repetition is not allowed means without replacement, in that case you have 52 choices here, फिर आपने वापने वापने बचे 51, क्योंकि वापस उसमें रखी नहीं सकते हैं, without replacement की बात हो रही है, तो नहीं रख सकते तो कितने card बचे 51 बचे, फिर एक और card अब 2 card आचुके हैं, तो अब कितने बचे हमारे पास 50 cards, तो ध्यान रखना है आपको रिपिटिशन लाउड में हम कैसे करते हैं ब्लैंकिस्पेसिस बनाए उसको फिल कर ले तो कुछ क्वैशन्स आपके सामने हैं आप इनका स्कीन शॉट ले लिजेगा और राइक करें कमेंट करकी आंसर भी है कमेंट करके बताएं कैसा लगा दोस्त कोई साथ शियर करें जिसे उनकी मदद हो सके ही राद ही राद ही राद ही